आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें क्वेश्चन में बोल रखा है कि position vector of A and B two i cap plus j cap minus k cap and i cap plus two j cap plus three k cap है, ठीक है। बोला है position vector of a point बताओ जो हमारे डिवाइड करेगा line segment AB को two is to three ratio में। इसके लिए देखो चार ऑप्शन गिवन है, ओके। तो हमें देखो क्या बताना है। सबसे पहले अपन इसको डायग्राम से समझते हैं। मान लो ये हमारा लाइन रहा, ठीक है, ये कंटेन कर रहा है पॉइंट ए को एक इंड, और एक इंड हमारा कंटेन कर रहा है पॉइंट बी को, ठीक है। अब देखो पॉइंट ए का जो कोऑर्डिनेट है वो इन्होंने क्या दे रखा है, टू वन माइनस वन। क्या दे रखा है, two one minus one, okay. Point B का अगर कोऑर्डिनेट मैं यहाँ से देखूं तो वन टू थ्री है, तो one two three, one two three, okay. अब देखो, अब एक इनके बीच में एक पॉइंट सी होगा, मान लो ये पॉइंट सी रहा जो ए बी को टू रेशियो थ्री में डिवाइड कर रहा है, ऐसा कुछ दे रखा है, ठीक है। तो हमें सी का कोऑर्डिनेट सबसे पहले पता करते हैं। तो देखो अपन को पता होता है, अगर मैं यहाँ से एक जनरल बनाऊँ, जनरल डायग्राम बनाऊँ, लाइन डायग्राम, ठीक है, अगर ऐसा कुछ लाइन डायग्राम है हमारा, और ये अगर हमारा पॉइंट ए है और ये अगर हमारा पॉइंट बी है, पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट अगर x, x one comma y one comma z one है, बी का एक्स टू वाई टू और जेड टू कोऑर्डिनेट है, एक पॉइंट सी मान लो जो m is to N ratio में ए बी को डिवाइड कर रहा हो, तो पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट अपन कैसे लिखते हैं, तो पॉइंट सी का एक्स कोऑर्डिनेट के लिए क्या करते हैं, तो देखो पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट लिखने के लिए अपन करते हैं एम इंटू, फार्मूला होता है m into x two plus n into x one upon m plus n comma m into y two plus n into y one upon m plus n comma m into z two plus n into z one upon m plus n. ये हमारा फॉर्मूला होता है। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो जाएगा पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट, तो देखो पॉइंट सी का अगर यहाँ पे कोऑर्डिनेट अपन निकाल ले तो क्या हो जाएगा, टू इंटू वन, यहाँ पे इसको एक्स वन वाई वन और जेड वन बोल दो, और इसको मैं बोल रहा हूँ एक्स टू वाई टू और ये जेड टू, ठीक है। तो पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट हमारा क्या निकल जाएगा इस फॉर्मूले से जो नीचे हमने अभी पढ़ा, तो वो हमारा हो जाएगा टू इंटू वन, ठीक है, यानी कि two plus three into x one यानी कि टू, तो थ्री इंटू टू यानी कि six upon two plus three यानी कि फाइव कॉमा, फिर देखो यहाँ पे टू इंटू वाई टू यानी कि four plus three into y one यानी कि थ्री और नीचे फिर से five comma two into three यानी कि six plus three into minus one यानी कि माइनस थ्री, ठीक है, अपॉन नीचे फाइव, ओके। तो ये हमारा कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो यहाँ से अपन देखें तो कोऑर्डिनेट क्या आ रहा, टू प्लस सिक्स यानी कि eight upon five, point C का जो कोऑर्डिनेट आ रहा वो एट अपॉन फाइव कॉमा, फिर क्या आ रहा हमारा y coordinate four plus three यानी कि सेवन अपॉन फाइव कॉमा, यहाँ पे क्या आ रहा सिक्स माइनस थ्री यानी कि थ्री अपॉन फाइव थ्री अपॉन फाइव के इक्वल, ठीक है। तो इसको मैं वेक्टर फॉर्म में कैसे लिख सकता हूँ, तो वेक्टर फॉर्म में यानी कि वेक्टर सी हमारा क्या हो जाएगा, eight by five i cap plus seven by five j cap plus three by five k cap, ठीक है। तो देखो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, तो देखो यहाँ पे option number third is correct, eight by five i cap plus seven by five j cap plus three by five k cap. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।